आम तोर पर हम टीवी डिबेट, न्यूज और अगबारों के जरिये वीटो पावर के बारे में सुनते आए हैं या पढ़ते हैं लेकिन इसके बारे में जादा जानकारी नहीं होने के कारण हम उससे जुड़े मुद्दों को समझ नहीं पाते हैं लेकिन आज इस रिपोर्ट के जरिये हम आपको वीटो पावर से जुड़ी सारी जानकारी देंगे और साथ ही बताएंगे कि वीटो पावर किसी देश के लिए कितना महत्वपूर होता है इसलिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखें दुत्य विश यूद के बाद सक्सेसर देशों में चाइना, अमेरिका, रूस, फ्रांस, युनाइटेड किंग्डम यानी की यूके ने मिलकर दुनिया भर में शान्ती सुरक्षा कायम करने के लिए सैयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशत UNSC का निर्माण किया शुरुआत में इन्ही 5 देशों को वीटो पावर दिया गया साथ ही इन्हें स्थाई देशों के तौर पर जाना जाने लगा जो आज भी बरकरार है आज UNSC में 5 स्थाई देश और 10 अस्थाई देश है स्थाई देशों को ही वीटो पावर हासल है अगर United Nation में किसी भी प्रकार का प्रस्ताव रखा जाता है और वीटो प्राग देशों में कोई देश प्रस्ताव के खिलाब वोट करता है तो उस प्रस्ताव को रद कर दिया जाता है यहीं से वीटो पावर की शक्ती होने का पता चलता है चाइना, अमारिका, रूस, फ्रांस और United Kingdom UNSC के स्थाई देश है और इनी को वीटो पावर हासल है जबकि UNSC के 10 आस्थाई देशों को वीटो पावर हासल नहीं है जिसमें भारत भी शामिल है भारत दुनिया की एक बड़ी अबादी वाला देश है वीटो पावर के लिए भारत की मांग लंबे समय से रही है लेकिन अब तक सफल था नहीं मिल पाई यहीं वज़ा है कि भारत कई बार UNSC की आलोजना भी कर चुका है वीटो पावर की ताकत को इस प्रकार भी समझा जा सकता है कि जब जब United Nation में भारत के खिलाव कोई भी देश प्रस्ताव लाया तो उस वक्त रूस ने अपना वीटो पावर का इस्तिमाल कर उस प्रस्ताव को निरस्त किया है 1971 में भारत पाकिस्तान युद के दौरान भी जब United Nation में भारत के खिलाव प्रस्ताव लाया गया तो उस दरान रूस ने भारत का साथ देते हुए उस प्रस्ताफ को रद कराया था आखिर कैसे मिलती है वीटो पावर वीटो पावर किसी भी देश को उसकी काबिलियत और द्योकिक, राजनीतिक, आर्थिक तता सैन्ने शक्ति को देख कर दी जाती है भारत या किसी भी देश को वीटो पावर तभी मिल सकता है जब उसे सारे स्थाई देशों का सकरात्मक वोट मिले और कम से कम दो तीहाई अस्थाई देशों के सकरात्मक वोट मिल सके लेकिन स्थाई देश अपनी शक्ति साजा करना नहीं चाहते चीन और अमेरिका कभी नहीं चाहेंगे कि भारत एक सुपर पावर देश बने लिहाजा आज तक भारत वीटो पावर के लिए संघर्श कर रहा है इस रिपोर्ट में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब करें